आज हमारा हिंदी का लेक्चर है क्या आप सबको हिंदी पढ़ना और लिखना पसंद है? जी हाँ, मुझे हिंदी लिखना और पढ़ना बहुत पसंद है अब तक हम सारी मात्राय पढ़ रहे हैं आज हम एक नया पार्ट पढ़ने वाले हैं पार्ट शिरू करने से पहले आप मुझे बताईए जब आप आपके सारे परिवार के साथ या कभी अपनी दोस्तों के साथ भाव जाते हैं तो क्या आपको अच्छा लगता है? जी हम सबको अच्छा लगता है जो हम हमारे सारे परिवार या दोस्तों के साथ होते हैं है ना मुझे भी बहुत पसंदे मेरे परिवार और दोस्तों के साथ जाने जब हम कहीं भाव जाते तो उसे हम क्या कहते हैं स्कूल के बच्चों के साथ, तीचर्स के साथ भी भाप ले जाते हैं हम उसे क्या कहते हैं? कोई बता सकता है मुझे? जी हाँ, हम उसे कहते हैं पिक्निक हम पिक्निक पे बहुत excitement से जाते हैं वह साह से जाते हैं हमें सब को बहुत पसंद है पिक्निक पे जाना नहीं, तो चलिए आपको मैं बताती हूँ बीच क्या है और बीच को हिंदी में क्या कहा जाता है, तो चलिए हम वो पार्ट एक साथ पढ़ते हैं और उसे समझने की कोशिश करते हैं तो ये वो पार्ट है जिसके बारे में मैं बात कर रही थी पार्ट का नाम है पिकनिक का मज़ा आप सब को मुझे हम सब को पिकनिक पर जाने में बहुत मज़ा आता है ना आप कैसे मैं इंजॉय करते हो पिकनिक पर जाना वैसे पार्ट का नाम भी दिया गया है पिकनिक का मज तो मैं ये पार्ट पढ़ती हूँ और आपको इस पार्ट में क्या लिखा है वो समझाने की कोशिश करती है आप मेरे पीछे पढ़ने की कोशिश कीजिए और इस पार्ट को समझने की भी कोशिश कीजिए आज रवीवार है बच्चों की छुट्टी है चाचा जी रुतुचा प्रग्य चलो आज समुद्र टट पर पिकनिक मनाने चलते हैं मौसम भी सुहाना है अपने मित्रों को भी बुला लो प्रग्य अरे वहाँ चाचा जी तब तो मज़ा आ जाएगा मैं अभी मित्रों को फोन करता हूँ रुतुचा मा जल्दी से कुछ खाने का सामान रग दो मा तुम लोग तैयार हो जाओ मैं खाने की टोकरी लगाती हूँ इतने में रक्षा शुरूती और हर्ष भी आ गए सब चाचा जी की कार में बैठ कर चल दिये समुद्र टट बीच पर समुद्र टट मैंने जैसे कि आपको कहा था मैं बताऊंगी बीच को बीच माने जहां पर बहुत सारा पानी होता है उसे हम हिंदी में क्या बोलेंगे उसे कहते हैं समुद्र टट क्या कहते हैं समुद्र टट समुद्र टट बीच पर बहुत भीड थी बच्चे समुद्र की किनारे खूब खेले टट पर सब ने रेट के टीले बनाए रेट के टीले मतलब क्या? आपको दिखरा है हाँ यहाँ पर वो बच्ची जो रेट के ढेल लगा रही है घर जैसे बना रही है उसे कहते है रेट के टीले रुतुजा और शूटी ने समुद्र टट से सीपिया और शंक इकटा किये खेल कर सब को भूख लग आई रुतुजा और रक्षा ने चटाई बिचाई शूटी और हर्ष ने खाने की टोकरी से सामान निकाला सबने सैंडविच और चोकलेट खाये संत्रे और अम्रूद भी खाये प्रग्य सबके लिए नारिल पानी ले आया घर वापस जाने का समय हो गया था चाचा जी चिलके और कागस की प्लेटे कुड़े दान में दालू समुद्र टट को साफ रखना चाहिए शाम हो गई थी सब घर बैटकर सबकार में बैटकर घर आ गए तो ये था हमारा पार्ट बहुत अच्चा है ना आप सब को पढ़ कर मज़ा आया मुझे बहुत मज़ा आया तो चलिए मैं आपको समझाती है इस पार्ट में क्या लिखाया आज रविवार है मतलब रविवार का दिन था जैसे कि आप सब जानते है रविवार को हम सब की घर में छुटी होती है तो सारे बच्चे भी घर में थे तो चाचा जी ने कहा रुतुजा उप्रग्य जो घर में बच्चे थे उनका नाम था रुतुछा और फ्रग्य चलो आज हम समुद्र टट पर पिकनिक मनाने चलते हैं आपको यादे मैंने बताया समुद्र टट मतलब बीच क्या होता है बीच समुद्र टट पर पिकनिक मनाने चलते हैं ऐसे चाचा जी ने कहा हम जब मौसम बहुत अच्छा होता है ठंडा होता है जाधी दूप नहीं होती है जाधी बारिश नहीं होती है हम सब ऐसे मौसम में बहुत जाना पशंद करते हैं तो चाचा जी ने कहा, मौसम भी सुहाना है, अपने मित्रों को भी बुला लो, उनों ने क्या कहा, अपने मित्रों को भी बुला लो, प्रग्य ने कहा, अरे वाँ, चाचा जी, तब तो बहुत मज़ा आएगा, जैसे आप सब को अपने मित्र, यानि फ्रेंज के साथ खेलने म में मज़ा आता हैं ऐसे प्रग्य एक बच्चा था उसे भी उसके मित्रों के साथ जाने में बहुत मज़ा आने वाली थी उसने कहां चलो मैं अपने मित्रों को फोल करता हूं इतने में रुटुजा ने महां से कहा हां जल्दी से खाने पीने का सामान रुख दो क्या कहा खाने पीने का सामान आप जानते हो ना आप पिकनिक पे जाते हो तो आपकी मम्मी आपको बहुत सारे खाने पीने का सामान देती है तो रुतुजा ने कहा आप हमें खाने पीने का सामान दे दो मा ने कहा ठीक है आप जल्दी से तयार हो जाओ मैं खाने पीने की टोकरी रखती हूँ इतने में रक्षा, शुरुती और हर्ष भी आ गए ये तीन कौन थे ये प्रग्य और रुतुजा की दोस्त थे जिने इन्होंने फोन करके बुलाया था ये सब भी आ गए पिर वो सब कार में बैठ कर चल दिया आप देख रहे हैं सारे बच्चे और चाचा जी कार में हैं वैसी ये सारे लोग कार में बैठ कर चल दिये जब वो समुद्र टट मतलब बीच पर पहुँचे बहुत भीड़ती चुटी का दिन था इसलिए हम कहीं भी चुटी की दिन जाते हैं जैसे मौल हो गया या कहीं पिकनिक की जगा पे तो वहाँ पे बहुत भीड़ होती हैं समुद्र की किनारे खूब खेल सारे बच्ची समुद्र की किनारे खेल रहे टे टट पर सबने रेत के टीले बना इसलिए आपको कहाना ये रेत के अधेर लगाते हैं उसलिए छो रोय पीनारे बोलतें फिस सब बहुत खेल रहे थे तो थक कर उने बहुत भूण लगग्गी फिर रुटुजोव रक्षा में चटाई वी काही वो सारे बैट कर खाना खाया खाने में क्या खाया सैंडवीच और कटलेट संथ्रे और अम्रूद भी खाया प्रग्या ने सब के लिए नारिल पानी भी लाया, उसने नारिल पानी भी लाया, फिर शाम हो गई थी तो घर जाने का वक्त हुआ, जब वो लोग घर के लिए निकल रहे थे, तो चाचा जी ने बुला, सारा कच्रा मतलब जो छीलके है, कागस है, और प्लेट है कुड़े दा क्यूंकि हमें समुदर टट को साफ रखना चाहिए हम कहीं भी जाते हैं तो हमें चीजें यहां वहां नहीं पेकनी चाहिए हमें कूड़े दान मतलब डस्ट बिन में पेकना चाहिए चाम हो गई थी सब कार में बैठकर घर आ गए तो यह था हमारा आज का पार्ट ठीक है अब आप इस पार्ट को अच्छे से पढ़ेंगे और समझने की कोशिश करेंगे और इसके नीचे प्रश्ण उसके रहे हैं उसे कंप्लीट करेंगे और मुझे उसका एक क्लियर पिक्चर बेजेंगे ठीक है अब हम मिलते हैं हमारी अगली हिंदी की क्लास में अल्ला हाफिस